पिछले तीन चार दिन से Adani group back to back news में आ रहा है। Adani Group के अगेंस्ट में रिपोर्ट आई है 30 अगस्त 2023 को, जिसमें Adani Group के साथ साथ इंडियन सिक्योरिटी रूल्स के ऊपर भी सवाल उठाए गए हैं। एंड क्या सिक्योरिटी रूल ब्रेक होने की बात करी गई है इस रिपोर्ट में Adani Group द्वारा, वो भी मैं आपको प्रॉपर शेयर कर दूंगा। एंड Adani Group ने इस रिपोर्ट की रिप्लाई भी कर दिया है, साथ ही हिंडनबर्ग फर्म ने भी इस रिपोर्ट के ऊपर अपना व्यू दिया है। तो बहुत कुछ चल रहा है, क्या है पूरा मामला आपको आज की वीडियो में शेयर कर दिया जाएगा। एंड आगे Adani Group के शेयर्स में क्या करना चाहिए वो भी मैं आपको वीडियो में बता दूंगा, क्योंकि रिटेलर्स बहुत परेशान हो रहे हैं Adani Group कंपनीज के अप डाउन मूवमेंट को लेकर। उन्हें यह क्लियर नहीं हो पा रहा है कि Adani Group में इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। तो वीडियो कंप्लीट देखना ताकि आपको पूरी जानकारी सही से मिल जाए। सबसे पहले आप सभी मेरे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो अगर अभी तक नहीं किया है तो। यहां आपको स्टॉक मार्केट से रिलेटेड सभी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। हर एक वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, तो कोई भी मिस ना हो उसके लिए अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर लेना। चलिए फिर देखते हैं पूरा मैटर क्या है। आपको ये तो पता ही होगा कि हिंडनबर्ग फर्म ने Adani Group के अगेंस्ट में जनवरी 2023 को रिपोर्ट डाली थी, 24 जनवरी की बात है ये। उसके बाद सडनली Adani Group के शेयर में 70-80% की क्रैश आ गया था। अब एक फर्म है OCCRP, उन्होंने Adani Group के ऊपर रिपोर्ट डाली है 30 अगस्त को। OCCRP means organised crime and corruption project. पहले थोड़ा सा इस फर्म के बारे में बात कर लेते हैं। ये firm corruption and crime based activity को कवर करती है globally with the help of their generalised network system से। यहां मेंशन किया हुआ है कि ये पब्लिक फंडेड फर्म है, बट इसको George Soros की कंपनी भी फाइनेंशियल हेल्प करती है। तो ये कह सकते हैं कि OCCRP firm जो है वो George Soros फंडेड फर्म है। एंड आपको नहीं पता तो मैं बता देता हूं कि ये George Soros की इमेज कोई अच्छी नहीं है, ज्यादा अंदर नहीं जाएंगे, बट इतना शेयर कर देता हूं कि इनका नाम काफी बार वायलेंस यानी दंगे करवाने में आया है। वर्ल्ड के डिफरेंट लीडर्स के अगेंस्ट में ये बातें बोलने में आगे रहे हैं। काफी सारी गलत एक्टिविटी में भी इनका नाम सामने आया हुआ है। तो बेसिकली इनकी छवि जो है वो अच्छी नहीं है। Adani Group and Indian security law को टारगेट करते हुए जो रिपोर्ट पब्लिश करी है उसको देखते हैं। अब ये रिपोर्ट OCCRP की साइट पे अपलोड कर रखी है। रिपोर्ट में बताया गया है कि two men who secretly invested in Adani Group have linked to Adani Group family. मतलब ये पर्सन अडानी इनसाइडर्स है, जिससे इंडियन सिक्योरिटी लॉ के रूल्स का वायोलेशन हुआ है। अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें क्या वायोलेशन हो गया, इन्वेस्टमेंट तो कोई भी कर सकता है किसी भी कंपनी में। बिल्कुल ठीक कह रहे हो आप, इन्वेस्टमेंट कोई भी कंपनी में कर सकता है, बट वो इन्वेस्टमेंट पब्लिकली है या प्रमोटर द्वारा, वो देखना मेन बात होती है। सेबी के एक रूल के अकॉर्डिंग ये बताया गया है कि किसी भी कंपनी में प्रमोटर की होल्डिंग 75% से ज्यादा नहीं होनी चाहिए।
आपको ध्यान होगा अब जुलाई में पतंजलि ग्रुप ने भी अपनी होल्डिंग पतंजलि फूड्स में कम करी थी ओएफएस के जरिए, क्योंकि उनकी होल्डिंग भी 75% से ऊपर की थी। इसलिए अगर ये दो पर्सन जो है जिनका नेम सामने आ रहा है, अगर उनका अडानी फैमिली से लिंक है तो उनके द्वारा जो भी इन्वेस्टमेंट करी गई है ना, वो प्रमोटर होल्डिंग में आ जाएगी, फिर ये इन्वेस्टमेंट पब्लिक होल्डिंग में नहीं जाएगी। ऐसा होने से प्रमोटर की होल्डिंग Adani Group की कंपनीज में 75% को क्रॉस कर जाएगी, तब ये रूल्स का वायलेशन हो जाएगा। तो ये पॉइंट क्लियर हो गया आपको कि कैसे अगर ये दो जो पर्सन है उनका Adani Group की फैमिली से लिंक मिल गया तो ये रूल्स का वायलेशन होगा। जिन दो पर्सन की मैं बात कर रहा हूं उन पर्सन के नाम या मेंशन किए गए हैं। First one is Naseer Ali Shaban Ahli and second one is Chang Chungling. ये बताया गया है कि hundred of millions Adani group में इन्वेस्ट किए गए हैं publicly through opaque investment funds based from Mauritius. ये दोनों person Naseer Ali and Chan Chung Ling काफी लॉन्ग टाइम से Adani Group के साथ बिजनेस से लिंक रहे हैं एंड आल्सो ये डायरेक्टर्स और शेयर होल्डर्स भी रहे हैं इनके भाई विनोद अदानी की कंपनीज में। ऑफशोर स्ट्रक्चर की हेल्प से मॉरिशस फंड से ये Adani Group में बाइंग सेलिंग करते आए हैं। ये रिपोर्ट में क्लियरली मेंशन किया गया है कि जो सुप्रीम कोर्ट ने एक्सपर्ट कमेटी बनाई थी उन्होंने सही से जांच नहीं करी है। They unable to get to the bottom of the scandal. And साथ में इन्होंने गवर्नमेंट को भी पॉइंट करते हुए कहा है Adani Group widely perceived closeness to Prime Minister Narendra Modi and its central role in his plan to developing the country. मतलब Adani Group Prime Minister Modi and उनके डेवलपिंग इंडिया मिशन की काफी क्लोज रहे हैं। मतलब इन्होंने डायरेक्टली रूप से Indian government and Prime Minister Modi को टारगेट कर दिया है। और ऐसा पहली बार नहीं हुआ है। George Soros ने Donald Trump, Putin, Xi Jinping के अगेंस्ट भी काफी बार बातें बोली है। जो भी नेता लंबे समय तक पावर में रहता है ये उनके अगेंस्ट में बातें करते ही रहते हैं। 2013 से 2023 तक के पीरियड में Adani Group का मार्केट कैप 8 बिलियन डॉलर से 260 बिलियन डॉलर तक हो गया है। इन्होंने इसके अंदर भी पीएम मोदी जी को टारगेट किया है। Adani Group ने काफी बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स टेंडर जीते हैं इसी टाइम फ्रेम के अंदर, जिसमें से कुछ तो 50 साल लंबे पीरियड चलने वाले हैं। रिपोर्ट में क्लेम किया गया है कि एटलीस्ट 25% पब्लिक होल्डिंग का वायलेशन हुआ है। इन्होंने बताया है कि सेबी को भी डाउट हुआ था कि कुछ public share holder was not truly public, वो मे बी प्रमोटर हो सकते हैं। इसलिए सेबी ने 2020 में 13 एंट्रीज के ऊपर इन्वेस्टिगेशन भी करी थी, बट सेबी इन ट्रांजेक्शन के पीछे कौन है उसका नाम सामने नहीं ला पाई है। बड़ी अमाउंट इन्वेस्टमेंट करी गई है इन दो फॉरेन इन्वेस्टर द्वारा Adani Group की 4 कंपनीज के अंदर 2013 से 2018 के बीच में। एंड मार्च 2017 में ये इन्वेस्टमेंट की अमाउंट 430 मिलियन डॉलर तक पहुंच गई थी। एंड जिन कंपनीज के जरिए इन्वेस्टमेंट करी गई है उनके नाम भी यहाँ मेंशन किए गए हैं। लिंगो इन्वेस्टमेंट लिमिटेड जो चैंग की कंपनी है, गल्फ अरिज ट्रेडिंग ये अली कंपनी है। मिड ईस्ट ओशियन ट्रेड, इसमें भी अली बेनिफिशियल ओनर है। Gulf Asia trade and investment, इसमें अली कंट्रोलिंग पर्सन है। तो इन चारों कंपनी में बेसिकली दो पर्सन ही है जिनका नेम पॉइंट आउट किया गया है। इन इन्वेस्टमेंट से काफी पैसा बनाया गया है, लो में बाय करके और हाई में सेल करके। जिन चार अडानी कंपनीज की बात यहां पे हो रही है उनके name Adani power, Adani port, Adani transmission and Adani enterprises है। Adani Group के साथ इन दोनों पर्सन का नेम दो बार इन्वेस्टिगेशन पहले भी आ चुका है। 2007 के अंदर इलीगल डायमंड ट्रेडिंग इन्वेस्टिगेशन में जो डीआरआई ने इन्वेस्टिगेट किया था, डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस, ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर एक एजेंसी है। उस टाइम डीआरआई की रिपोर्ट में बताया गया था कि चैंग Adani Group की तीन कंपनीज में डायरेक्टर है and Ali represented a trading firm जिसका नेम भी इंक्लूड था। एंड इसमें एक मेन बात सामने आई थी कि चैंग एंड गौतम अडानी के भाई विनोद अडानी का रेजिडेंशियल एड्रेस भी सेम है सिंगापुर के अंदर। तो इन दोनों पर्सन का, चैंग एंड विनोद अडानी का रेजिडेंशियल एड्रेस सेम होना बहुत बड़ी बात होती है। एंड सेकंड केस 2014 में हुआ था जिसमें यह सामने आया था कि Adani Group कंपनीज मनी को इंडिया के बाहर इलीगल तरीके से भेज रही है अपनी ही एक सब्सिडरी को वन बिलियन डॉलर के पावर जनरेशन को इंपोर्ट करके। यहां भी चैंग एंड अली का नाम सामने आया था। ये दो कंपनीज में डायरेक्टर थे and that companies later own by Vinod Adani. तो उस रिपोर्ट में यह आया था कि Adani Group एक्चुअल प्राइसिंग से डबल ट्रिपल प्राइसिंग में इंपोर्ट कर रहे हैं। मतलब किसी चीज की प्राइसिंग सौ रुपए की है बट उसको रिकॉर्ड के अंदर, रिपोर्ट के अंदर दो सौ तीस दिखाया जा रहा है। तो इस तरह मनी को इलीगल रूप से बाहर ट्रांसफर किया जा रहा है। हालांकि सामने नहीं आया कि चैंग एंड अली ने जो पैसा इन्वेस्ट किया है वो अडानी फैमिली से आया है या किसी और से, इस बात का कोई सबूत नहीं मिला है। बट occrp ने डॉक्यूमेंट शो किया है कि विनोद अडानी ने उसी सेम मॉरिशस फंड का यूज करके खुद की इन्वेस्टमेंट भी करी हुई है। तो इस तरह ये रिपोर्ट दो तीन चीजों के ऊपर ही टिक कर रह गई है कि अडानी फैमिली का इन दोनों इन्वेस्टर से क्या लिंक है, उनकी होल्डिंग को पब्लिक होल्डिंग मानना है या प्रमोटर होल्डिंग मानना है। क्योंकि अगर वो प्रमोटर होल्डिंग काउंट हो गई तो Adani Group का प्रमोटर होल्डिंग 75% से ऊपर चला जाएगा, जो कि इंडियन सिक्योरिटीज रूल के अगेंस्ट में है। डायरेक्ट लिंक तो सामने नहीं आया है बट गौतम अडानी के बड़े भाई विनोद अडानी के साथ लिंक बताया गया है डिफरेंट तरीके से। अब इसका इंपैक्ट ये हुआ था कि थर्सडे को Adani Group के शेयर्स गिर गए थे, बट ज्यादा नहीं गिरे थे, तीन परसेंट चार परसेंट तक की गिरावट आई थी। एंड फ्राइडे को उन शेयर में रिकवरी भी आ गई है। Adani Group की तरफ से भी रिएक्शन आ गया है फ्राइडे की इवनिंग में occrp report के ऊपर।
Adani group ने यह बोला है कि वो OCCRP की रिपोर्ट को पूरी तरह से डिनाइड करते हैं, मतलब वो इसको गलत बता रहे हैं। Adani Group कंटिन्यू सब चीजों का डिस्क्लोज देता है, पूरी तरह से कॉन्फिडेंट है कि ये सब बातें गलत है। मतलब ग्रुप का ये मानना है कि उन्होंने सब चीजों का प्रॉपरली डिस्क्लोज दिया हुआ है। हिंडनबर्ग फर्म ने भी इस OCCRP report के ऊपर रिएक्शन दिया है और उन्होंने कहा है कि finally the loop is closed. तो ये सब चल रहा है Adani Group की कंपनीज के ऊपर। इंडिया के अंदर भी आपको पता होगा कि दो कमेटी बनाई गई थी। एक तो सुप्रीम कोर्ट द्वारा सिक्स पैनल कमेटी बनाई गई थी, जिसकी रिपोर्ट तो मई के अंदर ही आ गई थी और उन्होंने Adani Group को क्लीन चिट दी थी। उनके अकॉर्डिंग Adani Group के अंदर कोई भी गलत एक्टिविटी नहीं पाई गई थी। एंड सेकंड, सेबी को कहा गया था कि वो इस पूरे मामले पर जांच करे, जो उन्हें पेश करनी थी अगस्त के अंदर। पहले चौदह अगस्त को पेश करनी थी, बट उस टाइम उन्होंने पंद्रह दिन का टाइम और मांग लिया है। फिर उनतीस अगस्त को भी उन्होंने ये बताया है कि चौबीस ट्रांजैक्शन में से बाईस ट्रांजैक्शन तो पूरी क्लियर है, बट दो ट्रांजैक्शन ऐसी है जिसकी पूरी क्लियरिटी नहीं मिल पाई है, तो उसके ऊपर उन्हें जांच करने के लिए और टाइम चाहिए। अगर आप मेरे चैनल से जुड़े हुए हो तो अप्रोक्स बीस दिन पहले मैंने आपको Adani Group के ऊपर एक वीडियो शेयर की थी। उसमें मैंने क्लियरली बताया था कि Adani Group news based activity करता रहेगा, अच्छी news प्राइस को ऊपर लेके जाएगी और खराब news प्राइस को नीचे लेके जाएगी। जो लोग सोच समझकर पेशेंस से काम करेंगे वो ही Adani Group की कंपनी से पैसा बना सकते हैं। अगर आप लोग ऐसे ही news को सुनकर पैनिक में आ जाओगे तो फिर डाउन में बेच दोगे और फिर बाद में जब प्राइस ऊपर जाएगा तो अफसोस करोगे। थोड़ा टाइम दो यार, तीन छह महीने का टाइम दे दो, आपका at the end Adani Group की कंपनीज में पैसा बन जाएगा। और जो एक्सपीरियंस लोग हैं वो हर एक news में मौका ढूंढ लेते हैं। इनफैक्ट मैं भी ऐसे ही करता हूं, खराब news आती है, शेयर प्राइस नीचे गिर जाता है और मुझे वो कंपनी पर ट्रस्ट होता है तो मैं उसमें एंट्री ले लेता हूं और कुछ ही दिन में शेयर का प्राइस वापस ऊपर आ जाता है और हमें अच्छा रिटर्न मिल जाता है। ऐसा मैंने काफी बार कई कंपनीज में किया है। एग्जाम्पल के लिए जील, लुपिन, अडानी, अभी रिसेंट में जियो फाइनेंशियल के साथ किया था। तो इसलिए सोच समझ कर काम करना चाहिए, पैनिक में आकर हमेशा गलत डिसीजन नहीं बनते हैं। अब क्या सच है और क्या झूठ कुछ नहीं पता, क्योंकि दोनों पक्ष अपने अपनी बातें रख रहा है। आने वाला टाइम बताएगा कि क्या सच है और क्या झूठ। अगर आपको Adani Group पे ट्रस्ट है तो उसमें बने रहो, अपने अकॉर्डिंग आप बाय कर सकते हो या अपने पोजीशन को होल्ड कर सकते हो। और अगर आपको Adani Group पे विश्वास नहीं है तो आप उनकी कंपनीज को इग्नोर कर दो। उनके अलावा कौन सा शेयर मार्केट में शेयर्स की कमी है? बहुत सारे शेयर्स है यार, किसी और पैसा लगा लो। तो सिंपल सा ये दो ही व्यू होने चाहिए, या तो Adani Group पर ट्रस्ट करो या ट्रस्ट मत करो। अगर आपके पास भी Adani Group कंपनीज के शेयर है तो नीचे मेंशन करना कि कौन सी कंपनी के आपके पास शेयर है। I hope आपको सब कुछ क्लियर हो गया होगा। वीडियो को लाइक जरूर करना एंड सबके साथ शेयर करें, क्योंकि सबको आधी अधूरी जानकारी है जिसके बेस पे वो गलत डिसीजन बना लेते हैं। चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में स्टॉक मार्केट की किसी और इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you so much.